चलती लोकल में एक बार फिर दिन दहाड़े हुई लूट बंदू की नोग पर दिया गया वारणात को अंचाम प्राप्त जानकारे अनुसार चर्जगेट से दिरार की और आने वाली लोकल ट्रेन में एक महिला को बंदू की नोग पर आरोपी ने लूट लिया पिड़ी तनुसार या घटना गुरुवार सुबह की बताई जा रही है जब पीडित नीसा महिस पात्रे हर रोज की तरह दादर से लोकल ट्रेन की महिला स्रेणी में सवार हुई उस वक्त स्रेनी में तीन से चार महिलाएं पहले से ही मौजूद थी ट्रेन जब अंधेरी स्टेशन से रवाना हुई तो पहले से सवार यात्री में से एक ने अचानक नीशा पर बंदूग टान ली बंदूग की नोग पर नीशा का पर्स शिनते हुए पर्स में रखे चार जार रूपए लूट आरोपी बोरी वली स्टेशन उतर गया जिसके बाद घटना के सूचना जी आरपी को दी गई जी आरपी ने जांच परताल सुरुकी और महज 24 घंटे के भीतर ही आरोपी को धर्द बोचा आरोपी की पहचान 22 वर्षिय अब इसे एक पांचाल के रूप में हुई है प्रात्मिक जानकारे नुसार वह एक किनर है इसलिए महिला डब्बे में आसानी से चड़ लूट की वारदात को अंचाम देने में सफल हो गया परंतो पुलिस द्वारा इस बात की अभी पुष्टी नहीं की गई है फिलाल पुलिस ने आरोपी पर आईपीसी की धारा 386 तथा 354 के तहत आपराधिक मामला दर्च कर लिया है इस पूरी लूट में दिल्चस्प बात ये रही कि जिस बंदूग से लूट की वारदात को अंजाम दिया गया वह बंदूग भी नकली निकली फिलाल पुलिस आरोपी पर आईपीसी की धाराओं के तहत मामला दर्च कर आगे की कारवाई सुरू कर रही है मिरर अफ दोट से शिवानित दुबे की रिपोर्ट पूरे किंडर को दे दे और उसी के साथ वह किंडर बहुरुलिस्टेशन पर उतर के चल गया एए मैटर हमारे सामने आने के बाद तुरंथ हमारे डिरेक्शन टीम एपएए पाटी और पूरी टीम ने तुरंथ वह किंडर को एरेस्ट किया ताबे में लिया है और जो भी किंणर ने इंसिडेंट में गन का इस्तिमाल क्या और जो पैसे कम्पलेंट की लिए थे ऊपूरे बारामत किया ज़ी ते बहुत्ब गया है किंणर कौंन के इसके बेलट्रॉंड दृभरांजुकर हे गया है सित्फ गरॉप या गठाका है एक मोटरमन्स के पैसे लूटे दे और ये किनर ओरिजिनल है या इसके बारे में हम मेडिकल जांच करवाएंगे उसके बाद ही पता चलेगा ये सब चीज़े जो गड़न विक अप्दे देखने के लिए वह सब्सक्राइब करें ये ड Chronicle अचलाएप इस ट्रेज में गज मत्रा अणच uniform प्लास्टिक आ जो दृटने में रियरो वनरे साथ और सब्सक्राइब करें रचिवे घ्ड़न आप ये पशूंध आने पर लाइप कमेंच शेर करन ना भूलेंगे